ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। आपने अपने आसपास चिड़िया तो देखी ही होंगी, जो इस समय पहले के मुकाबले काफ़ी कम नहीं नज़र आती हैं। चिड़िया का चीची करना सुबह के वक्त अच्छा लगता है, लेकिन अब मानव जाति के विकास के कारण ये पक्षी विलुप्त होने की कगार पर है। हर साल 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। इस दिन दुनिया भर में गौरैया के संरक्षण से जुड़े पहलुओं पर विचार विमर्श किया जाता है। इस दिन गौरैया के संरक्षण के लिए विशेष अभियान भी चलाया जाता है। आज हम चिड़िया जिसे गौरैया और अंग्रेजी में Sparrow कहते हैं, इसके बारे में कुछ रोचक जानकारी जानने वाले हैं। उम्मीद करूंगी दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। औसतन गौरैया की लंबाई 16 सेंटीमीटर और वजन 24 से 40 ग्राम होता है। इसकी आंख की रेटिना में प्रति वर्ग मिलीमीटर 4 लाख फोटो रिसेप्टर होते हैं। गौरैया प्राकृतिक रूप से मांसाहारी होते हैं। गौरैया चिड़िया का खाना मुख्य रूप से पतंगे और अन्य छोटे कीड़े हो रहे होते हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक गौरैया की लगभग 43 प्रजातियां मौजूद हैं। पिछले कुछ सालों में इसकी संख्या में 60 से 80 प्रतिशत की कमी देखी गई है। शहरी इलाकों में गौरैया की छह तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिन्हें house sparrow, Spanish sparrow, Sind sparrow, russet sparrow, Dead Sea sparrow और ट्री Sparrow में बांटा गया है। गौरैया आमतौर पर 38 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ते हैं, लेकिन खतरे के समय वे प्रति घंटे 40 किलोमीटर की तेज गति से भी उड़ सकते हैं। गौरैया आमतौर पर ज़मीन पर सीधे चलने की बजाय उछलते हुए चलते हैं और गौरैया में तैरने की क्षमता होती है। ये पानी के अंदर ही अंदर तैरते हैं। अधिकांश गौरैया सुस्त होती हैं। वो शायद ही कभी अपने जन्म स्थान से दो किलोमीटर से ज़्यादा उड़कर जाती हैं। नर गौरैया के सिर पर ऊपरी भाग, नीचे का भाग और गालों का रंग भूरा होता है, जबकि गला, चोंच और आंखों पर काला रंग होता है और पैर भूरे रंग के होते हैं। मादा गौरैया के सिर और गले पर भूरा रंग नहीं होता है, जबकि पीठ और गर्दन की पट्टियां भूरे रंग की होती हैं। गौरैया का घोंसला बनाने की जिम्मेदारी नर गौरैया को होती है और घोंसला बनाते वक्त वे मादा गौरैया को आकर्षित करने की भी कोशिश करते हैं। गौरैया के बहुत कम अंडों में माता पिता दोनों का डीएनए होता है, ज़्यादातर में केवल उनके माँ का डीएनए ही होता है। मादा गौरैया हर साल तीन से पाँच अंडे देती है। बारह से पंद्रह दिनों के बाद अंडे में से एक गौरैया का जन्म होता है। नर और मादा दोनों मिलके अंडे और अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं। गौरैया जन्म के पंद्रह दिन बाद ही इतनी काबिल हो जाती है कि वह घोंसला छोड़ सके।
जंगली गौरैया औसतन चार से पाँच साल तक जीवित रह सकते हैं, लेकिन डेनमार्क में एक जंगली गौरैया 19 साल और 9 महीने तक जीवित रहा था। जंगली गौरैया के लिए यह एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। गौरैया जब दुखी होते हैं तो अपने तनाव को कम करने के लिए अपने पूंछ को बार बार झटकते हैं। गौरैया की कुछ प्रजातियां पहाड़ी इलाकों में लगभग 3300 फीट की ऊंचाई पर रहती हैं और गौरैया लगभग 10 से बारह हज़ार फीट की ऊंचाई तक उड़ सकती हैं। घरेलू गौरैया ऐसे तो ज़्यादातर समय ज़मीन पर ही रहती हैं, लेकिन यह इसके अलावा पेड़ों और झाड़ियों में भी घूमती देखी जाती हैं। घरेलू गौरैया धूल से नहाती हैं। यह ऐसा करते समय लगातार अपने शरीर पर पंखों से मिट्टी और धूल में लौटती हैं, जैसे कि वह पानी में नहा रही हों। गौरैया मुख्य रूप से अपने घोंसले अप्रैल से अगस्त मंथ में बनाते हैं। हालांकि इसके अलावा भी गौरैया को सभी महीनों में घोंसले बनाते हुए देखा जा सकता है। 1950 के दशक के अंत में चीन की सरकार ने लाखों गौरैयों को मारने का अभियान शुरू किया था। हर साल बीस मार्च को, जैसे कि मैंने बताया कि गौरैया दिवस मनाया जाता है। गौरैया की घटती आबादी का एक बड़ा कारण मोबाइल टावर से निकलने वाली रेडिएशन है, क्योंकि आमतौर पर 12 से 15 दिनों तक अंडे सेने के बाद गौरैया के बच्चे निकल आते हैं, लेकिन मोबाइल टावर्स के पास 30 दिन सेने के बावजूद भी अंडा नहीं फूटता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय लिखना मत भूलेगा। ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों।